नमस्कार, आज का वीडियो है पंजाब के मुख्यमंत्री भगवन सिंग्मान अरविंद केजरिवाल के बाद वह बड़ा लेक्छर दे रहे थे, रटा-रटा डायलोग था, इनका उतना दिमाग नहीं है अस्पताल बनाने वाला मंत्री जेल में है, स्कूल बनाने वाला मंत्री जेल में है, यह सब अक्वास कर रहे थे, तो इनका पूरा किस्सा सुनाते हैं, यह एक थी कॉंग्रेस, एक था जो कर, क्यों कहा गया एक था जो कर, इसी के बारे में सुनाएंगे, इसकी बेटी ने क्य कहा और उनकी जिन्दगी कैसी है पूरा दिखाएंगे भगवन सिंह मान और देखेगा दारू का बोतल चोरी दामन का साथ है और दारू नहीं है यह होई नहीं सकता जहां मान होंगे वहां दारू होगा तो देखते हैं उनके बारे में पहले बात है यह विकिपीडिया से यह म उसके बाद यह पढ़ना छोड़ दिया, बैचलर आफ कॉमर्स कोर्स अट शहीद उधम सिंग गवर्मेंट कॉलेज, फर्स्ट यार उसके बाद पढ़ा ही छोड़ दिया था, और यह कॉमेडियन बनने चले गए, लेकिन जब देखा कॉंग्रेस में उससे बड़ा कॉमेडिय है तो उन्हेनों कॉमेडिय भी छोड़ दिया, यह यूथ कॉमेडिय फेस्टिवल्स, यह कॉमेडियन है, इसलिए कहा था, एक था जोकर, ऐसे नहीं कहा था, यह यूथ कॉमेडिय फेस्टिवल्स, यह इंटर कॉलेज कॉम्पेटिशन में, यह गोल्ड मेडल भी जीत चु कर विकिपीडिया कहे रहा है हम नहीं इनका एक्टिंग केरियर है और इनको उठा के कहां लगा दिया इन्होंने पंजाब के मुख्य मंत्री इसके बाद देखिए पंजाब सियम के बारे में हर सिम्रत कौर बादल क्या कह रही है पूरा वीडियो सुनाएंगे लेकिन स्पीकर ने उन्हें सदन से बाहर किया पहला बात वह कोने में बैठते थे क्यों कि उनकी शराब की बदवू उसके सामने और कोई नहीं रहता था वह ग्यारा बजे शराब पीकर सदन में आते थे सदस्यों ने स्पीकर से अपनी सीटे ब यह तो स्टेट को ड्राइव कर रहे हैं मैं थ्वानु चैलेंज कर दिया कि तुसी पिछले स्पीकर तो लेलो जेडी किनी सारी कंप्लेंटा उत्थो आयां सी यह उना दे अपनी पार्टी थे दूज्या तो कि साठी सीट बदल दो जेड़ा मुक मंतरी पालमेंट दे वेच ग्यारा बज़े नशेदी हालत जी आवना सी ओह उन सुबा चला रहा है का सर और इसले स्मीकर साब ने एक पूरा सेशन उनको बाहर का रस्ता दिखाए था यह कमिटी वनी थी महताब जी उसके मेंबर थे और पूरा उनका सेशन बाहर ने यह तो उनकी सोच थी यह तो उनक के शराब के बदबू के सामने बैट नहीं सकते हैं अब उनके बेटे क्या कहती है सुनिए मेरा नाम सीरत को और माना ते मैं पंजाब दे मुख मंतरी पर गौन सिंग मान दी बेटी हैं एक गल मैं पहला ही कहना चाहूंगी कि मैं इस वीडियो चिर्फ उनना मिस्टर मान या सीम साब क्या के गल करूंगी मेरे मुखों पापा सुन दा हा को काफी देर तो खोचुके ने मेरा इस वीडियो बुणान दा रीजन कोई पलिटिकल मोटिव नी हैगा सिर्फ ते सिर्फ एया कि मैं चौनिया कि साड़ी स्टोरी भी सामने आए आज तक जो भी लोका ने सुनेया ओ सिर्फ सीम साब दे मुहों सुनेया साड़े वारे ते उस गल करके जिन्या गला सानु सुनिया परिया ने जिन्ना कुछ सानु देखना पया ओ मैं डिस्क्राइब नी कर सकवी ते आज तक असी चौप रहे हैं साड़े मदर चौप रहे हैं ने मिन्नू लागदा ना ने सामझ लेया के साड़ी चौप साड़ी का मजोरी है और ना नू एन ही पता के साड़े चौप रहन करके आज वेस वाले ते बैठे ने पेली गल मैं करना चाओंगी Mr. Maan दे वाइफ Dr. Gurpreet Maan is pregnant ओ तीजी वारी बाप बन जारे ने ए गल मिन्नू पता लगिया लोग का दो ए उन्ना ने मिन्नू आप दसना जरूरी नी सामझ या अपने बेटे दुलशान नू दसना जरूरी नी सामझ या मैं पुछना चाऊंगी के जिड़े थोड़े दो जवाक है गे ने मैं तेई साल दियां ते मेरा ब्रदर उन्नी साल दा होनवाला अप दे जवाक कानू तुसी जमा पास से कारके साइडते कारके उन्ना नू पुला के उन्ना दी जिम्मेवारी नहीं लई ताब तुसी एक खोर जवाक लाके अन लग गयों इस दुनिया ते एवे पिछे की रीजनिगा दिल्शान पिछले साल चे दो वरी गया इना नू मेर्न इना नू विजट कान ओ चौंदा सी के मैं अब दे फादर ना टाइम स्पेंड करां इना ने उनू सीम हांस दे विच नी अन दिता बहुत कुछ होया हो दो दोनों वारी जदो गया हो थे और साथे फैमिली फ्रेंज ना रहा हो थे चंडिगार दे विच एक दिन ओ चला गया जहां कुछ हो गया कि उनू आन दिता ता उनू रात नू करो कड़िया कि तू प्लीज जा है थो तू तू इथे नहीं रह सागदा अब पंजाब दे लोकां दी जम्मेवारी के मैं चकलू चिड़ा कुछ आसी देख्या साधी जंदगी देविच ओ ही ये पंजाब दे लोका ना री यूज कार रहे ने डिवोर्स ता रीजन ना ने ए दस्ते आसी के मेरी वाइफ चान दी सी के मैं पॉलिटिक्स देविच ना ज शराब पीना, एमोशनल एंद फिजिकल अब्यूस तोर्ड़ मादर, चूठ बोलन वी आदद, एंद एमोशनल ब्लाकमेल शराब पीके आज भी एक अदे विलान सबा चले जान देया, शराब पीके गुर्धवारे चले जान देया, शराब पीके प्रेस कॉन्फरेंसेज देया हों देया, एक लीडर दे वास्ते, जिदे नाल इनने लोकां दिया, आसान जुडियाने, तुसी इनने डिस्रिस्पेक कर रहे हूं जिनना लोकाने थो नो वोट पाई या उनना दी ही डिस्रिस्पेक्ट कर रहे हूं ए गाल करके मैंनो तब पता ही नहीं है इनो एक क्या हुजी आदता अज भी मैं देख रहे हैं किसे देज्वाक नू गर लाके रो रहे हैं किसे लेडी नू गर राके रो रहे हैं ओमें इमोशनल ब्लाकमेल है अज पंजाब दे लोकानू कर रहे हैं सिंपथी लैंड वास्ते आप देख पावर ले अपने फैदे ले पहुत गल्लाने थे में दास दीनू कांटे लंग जाने हैं पर मैं सिर्फ ए रिक्वेस्ट करना चाहनी हैं कि सदा नाम इनना दे नाल ना जोड़िया जाए इननने काफी क्लियर करता कि असपी इनन दे परिवारे देट नहीं हून दे मैं ते मेरा ब्राधर इननदे परिवार नहीं हून दे इनननल परिवार होन फर तो शुरू होन ले गया मिस्टर मान, कुंग्राचुलेशन्स तुसी फिर तो प्यो बन चले हो मैं सिर्फ एही दुआ कर सकती हैं कि ओजवाक दी जिंदगी साधे नाड़ों बेटर होए ओजवाक देले तुसी एक चंगा पाप बन के दिखा सको एक रिक्वेस्ट मैं होर करूँगी कि जिड़े पंजाब वास्टे तुसी आवधा परिवार छढ़े आशी तुसी परिवार नू छढ़ के उस पंजाब नू चणे आशी उसे पंजाब दे जवाका ले उसे पंजाब दिया वाले पहना ले कुश़ कर दो तो यह कह रही है कि यह तीसरे बच्चे के बाप बनने वाले हैं इन्होंने यह बताया नहीं वैसे दूसरी शादी है और यह परिवार से सारा रिष्टा तोड़ लिया है डिवोर्स की वज़े है इनके मा से यानि पहली पतनी से डिवोर्स का वज़े है इमोशनल ब्लैक मेल यह शराब पी कर कहीं भी चले जाते हैं प्रेस कॉन्फरेंस करते हैं असेबली में चले जाते हैं गुरुद्वारा भी चले जाते हैं गुरुद्वारा भी शराब पी कर सब संबंग निकाल दिया है और परिवार के सास सबसंबंध खत्म तो इस तरह के लोग किस तरह से अपनी पन्जाब को ठीक्से तीरेकशन दे सकेंगे पज़्याब को समान सकेंगे लेकिन अगर एक आच्छे बाब बने जो दूसरी शादीर से ये तीसरे बच्चे अगर अच्छे बाब मन सके और पंजाब को अगर जस्टिस कर सके इमानदारी से ठीक से वो डिरेक्शन दे सके नेत्रत्व दे सके तो शायद भगवान इसे माफ कर देंगे तो यह शराब पीकर हर जेगा जाते ते कौर जी भ गुरुद्वारा जाते हैं शराब पीकर एसेंबली जाते हैं शराब पीकर पार्लेमेंट जाते हैं शराब पीकर ऑफिस जाते हैं और शराब पीकर प्रेस कॉन्फरेंस करते हैं तो यह था भगवन सिंग मान जो नाटक कर रहे थे कि अस्पताल बनाने वाला क्यों जेल चल प्रणाग्या यह रटा-रटा है डायलॉग है लेकिन इनकी एक खुबी है कि ये बहुती वफादार है अर्वेंद केजडी वाल जो बोलेगा वही कहें गे वो बोलेंगे सडक पर लेड जाओ या सडक पर लेड जाएंगे वो बोलेगा हंगामा करो हंगामा करेंगे बोला बकवास करो बकवास करेंगे ये खाली इनको भाई बोतल देते रहो बोतल देते रहो उसके बाद जो बोलेगा वही करेंगे खाले बोतल मिलना चाहिए इनको पैसा भी ने चाहिए बोतल देते रहो और जो बोलो वही करेंगे यही इनकी खुबिया और इसलिए उसको चुना गया है पंजाब के मुख्यमंत्री के रूप में जो पार्लेमेंट में जाते ही सभी बोलते थे कि मेरा सीट बदल दो मैं इसक पास नहीं बैठ सकता यह जो बदबू आ रही है जिसको स्पीकर ने पूरे सेशन के लिए बाहर कर दिया लेकिन वह पंजाब का मुख्यमंत्री इसलिए चुना गया कि वह वफादार है और उसको बोतल जब तक बिलता रहेगा वह केजरी वाल की हर बात मानता रहेगा वह स सचाई हम फिर मिलेंगे आसा और वीडियो के साथ तब तक के लिए रमस्कार